हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और स्वागत है आपका essentials of medical science में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं breast की clinical anatomy की। जो breast है उसका लास्ट टॉपिक है ये clinical anatomy. इससे पहले हमने चार वीडियोस में breast का पूरा टॉपिक कवर किया था और लास्ट वीडियो में हमने उसकी डेवलपमेंट पढ़ी थी। तो इस वीडियो में हम clinical anatomy of the breast को खत्म करेंगे। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है clinical anatomy of breast. देखो एक एक करके चीजों को समझना। हमारे breast में मतलब फीमेल्स में breast में क्या होते हैं, चार क्वाड्रेंट होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? ये वाली साइड मान लो मीडियल साइड है और ये वाली साइड लेटरल है, तो ये अपर मीडियल, ये अपर लेटरल, ये लोअर लेटरल एंड ये लोअर, लोअर मीडियल। तो जो अपर एंड आउटर क्वाड्रेंट है, अपर एंड आउटर मतलब अपर लेटरल, तो अपर और आउटर क्वाड्रेंट जो है breast का, वहां पे कार्सिनोमा होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो upper and outer quadrant of breast is a frequent side of site of carcinoma. Carcinoma की साइट है कौन? अपर एंड आउटर क्वाड्रेंट। कौन से वाला? ये वाला अपर लेटरल। ये क्वाड्रेंट जो है यहाँ पे कार्सिनोमा होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो होता क्या है कि जो कैंसर सेल्स हैं, मान लो अब इसमें ना बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती है। कैंसर सेल्स कहीं पे भी हो सकते हैं। Breast में बहुत सारे स्ट्रक्चर्स हमने पढ़े हैं, लोब्स पढ़ी हैं, लैक्टिफेरस डक्ट पढ़ा है, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स पढ़े हैं। तो अब हम बात करेंगे कि कौन से स्ट्रक्चर में अगर कैंसर सेल्स हो गए तो उससे क्या होगा। तो सबसे पहला जो हम पढ़ेंगे वो ये है कि अगर जो सस्पेंसरी लिगामेंट थे, याद है ना लिगामेंट्स ऑफ कूपर जो हमने पढ़े थे, अगर उन सस्पेंसरी लिगामेंट्स में कैंसर सेल्स इनफिल्ट्रेट कर जाए, मतलब सस्पेंसरी लिगामेंट में कैंसर सेल चले जाएं, तो क्या होगा। अब भाई सस्पेंसरी लिगामेंट का काम क्या था, वो क्या करते थे, डायग्राम के थ्रू मैं बताता हूं आपको। ये देखो इस वाले डायग्राम में देखना, ये पीछे की तरफ कौन सा फेशिया था, पेक्टोरल फेशिया था, ये पेक्टोरल फेशिया है, ठीक है। और ये क्या था, ये ग्रीन ग्रीन, ये हमने क्या बताए थे, सस्पेंसरी लिगामेंट। तो ये सस्पेंसरी लिगामेंट क्या कर रहे थे, स्किन ऑफ द breast और जो बाकी जो, अ, पैरेन्काइमा ऑफ द breast है इसको पकड़ के रख रहे थे, मतलब पूरी breast को पकड़ के रख रहे थे। किससे अटैच कर रहे थे उसको, पेक्टोरल फेशिया से, जिसके कारण breast जो है वो, अ, मतलब breast जो है वो एक अपनी पोजीशन पे रहती है। किस वजह से होते हैं, सस्पेंसरी लिगामेंट उसको पकड़ के रखते हैं। तो अगर सस्पेंसरी लिगामेंट में ही कैंसर सेल आ जाए, मतलब इस पूरे में कैंसर सेल भर जाए, इसमें कैंसर सेल भर जाए पूरे लिगामेंट में, इसमें भी, इसमें भी, पूरे हर एक एरिया में अगर कैंसर सेल भर जाए तो ये एरिया मूवेबल रहेगा? ये कभी भी मूवेबल नहीं होगा। कैंसर सेल उसको इतना भर देंगे कि ये वाला जो एरिया, जिसके कारण breast जो है वो फिक्स्ड हो जाएगी, एक जगह पे फिक्स रहेगी, मूवेबल नहीं होगी। तो इसमें क्या होता है, cancer cells can infiltrate suspensory ligament. अगर सस्पेंसरी लिगामेंट को कैंसर सेल ने इन्फिल्ट्रेट कर दिया तो breast जो है वो फिक्स्ड हो जाएगी, breast बिकम्स फिक्स्ड। और अगर उस टाइम पे अगर लिगामेंट्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, फिक्स हो चुकी है, और लिगामेंट अगर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, रिट्रैक्शन या फिर पकरिंग ऑफ स्किन। क्या बोलते हैं उसको, रिट्रैक्शन या फिर पकरिंग ऑफ स्किन, क्योंकि भाई फिक्स्ड हो चुकी है, मूव तो कर नहीं सकती, जिसकी वजह से स्किन जो है वो पीछे की तरफ आ जाएगी। अगर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो सस्पेंसरी लिगामेंट छोटे होंगे, और छोटे होंगे तो स्किन ऑफ द breast को पीछे की तरफ खींचेंगे, जिसके कारण रिट्रैक्शन या फिर फोल्डिंग ऑफ स्किन या फिर पकरिंग ऑफ स्किन हमें देखने को मिलता है। ये हो गया हमारा एक क्लिनिकल सिनेरियो। ऐसे बहुत सारे क्लिनिकल सिनेरियो हमें इसमें पढ़ने हैं breast में। एक क्लिनिकल सिनेरियो हो गया ये। अब नेक्स्ट है, अगर अभी तो हमने क्या पढ़ा था, अगर सस्पेंसरी लिगामेंट में इन्फिल्ट्रेट कर जाए कैंसर सेल्स। अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर पे चलते हैं। मान लो लैक्टिफेरस डक्ट के अंदर इन्फिल्ट्रेट कर जाए कैंसर सेल्स, लैक्टिफेरस डक्ट के अंदर इन्फिल्ट्रेट कर जाए कैंसर सेल, तो क्या होगा? अब लैक्टिफेरस डक्ट में भर जाएँगे तो उसकी वजह से क्या होगा, फाइब्रोसिस हो जाएगी। लैक्टिफेरस डक्ट्स के अंदर फाइब्रोसिस हो जाएगी, फाइबर्स आ जाएँगे बहुत सारे, जिसके कारण निप्पल जो है वो रिट्रैक्ट कर जाता है, निप्पल अंदर की तरफ चला जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर सस्पेंसरी लिगामेंट में इन्फिल्ट्रेट कर गए तो क्या होगा, रिट्रैक्शन ऑफ स्किन, और अगर लैक्टिफेरस डक्ट में इन्फिल्ट्रेट कर गए कैंसर सेल्स तो क्या होगा, retraction of nipple. अब नेक्स्ट पॉइंट है obstruction of superficial lymph vessels by cancer cells. हमने दो तरह की लिम्फ वेसल्स पढ़ी थी, सुपरफिशियल और डीप, दो तरह की लिम्फ वेसल थी। सुपरफिशियल किसको ड्रेन करी थी, सुपरफिशियल ड्रेन करी थी skin of the mammary gland को, एक्सेप्ट निप्पल एंड एरियोला, अगर आपको याद हो, मैं नोट्स में भी दिखा देता हूँ। हाँ, तो इस, इस वाले पार्ट में हमने क्या पढ़ा था, इस वाले पार्ट में हमने दो तरह की लिम्फेटिक वेसल्स पढ़ी थी, सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स और deep lymphatics. Superficial lymph vessels किसको ड्रेन करती हैं, skin over the breast except nipple and areola. तो सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स breast की स्किन को सप्लाई कर रही थी। तो यही यहाँ पे बोला गया है कि अगर सुपरफिशियल लिम्फ वेसल्स में कैंसर सेल भर जाए, अब हमने कहाँ कैंसर सेल भर दिए, सुपरफिशियल लिम्फ वेसल्स के अंदर कैंसर, कैंसर सेल जो है वो इन्फिल्ट्रेट कर गए, तो क्या होगा? अब इस चीज में क्या होगा, स्किन की ईडीमा हो जाएगी। अब भाई सुपरफिशियल लिम्फ वेसल्स कहाँ प्रेजेंट हैं, अगर वो ड्रेन कर रहे हैं skin of the mammary gland को तो स्किन में प्रेजेंट होंगे ना। तो अगर स्किन में अगर मैमरी जो लिम्फ वेसल्स थी उसके अंदर कैंसर सेल्स भर रहे हैं तो जिसके कारण क्या होगा, स्किन जो है वो फूल जाएगी। क्या होगा, इडीमा ऑफ द स्किन। और स्किन दिखाई कैसी देगी, एक skin of the orange, orange की जैसी स्किन होती है ना, संतरे की जैसी स्किन होती है, वैसी दिखाई देगी। इस वजह से इसको बोलते हैं peau d orange appearance. मतलब breast जो है वो ऑरेंज कलर की हो जाएगी, मतलब मैं रेड कलर से कर रहा हूं, पूरी breast ऐसे ऑरेंज कलर की हो जाएगी। और कैसी अपीयरेंस देगी, जैसे ऑरेंज की स्किन होती है ना, ऑरेंज जो फ्रूट होता है उसकी जैसी स्किन होती है ना, वैसी हो जाएगी, स्किन ऑफ द ऑरेंज की तरह, इडीमा ऑफ द स्किन के कारण। क्या बोलते हैं, peau d orange appearance. ये एक इंपॉर्टेंट हमारा क्लिनिकल सिनेरियो है। इसमें किस वजह से हो रही है peau d orange appearance, superficial lymph vessels की, अ, obstruction by the cancer cells.
अब एक और पॉइंट यहाँ पे है कि जो सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स हैं, एक breast के सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स दूसरी breast के सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स से कम्युनिकेट करते हैं मिड लाइन बीच में। यहाँ पे इंटरनल मेमोरी होते हैं ना, इंटरनल मेमोरी लिम्फेटिक्स होते हैं, इधर लिम्फ नोड्स होते हैं, इंटरनल मेमोरी नोड्स, तो उसके थ्रू ये जो है आपस में भी कम्युनिकेट करते हैं। मतलब दोनों breast का जो सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स है वो आपस में कम्युनिकेट करते हैं, जिसकी वजह से एक breast का कैंसर दूसरी breast में जा सकता है। तो because of the communication of superficial lymphatics of breast across mid line, cancer can spread from one breast to the other. ये हमारा हो गया फिफ्थ क्लिनिकल सिनेरियो। अब चलते हैं नेक्स्ट क्लिनिकल सिनेरियो पे। नेक्स्ट क्लिनिकल सिनेरियो है कि जो लिम्फ वेसल्स हैं, अभी मैंने क्या बोला, सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स से दोनों breast के आपस में कम्युनिकेट करती हैं, लेकिन एक और पॉइंट यहाँ पे आता है कि जो लिम्फ वेसल्स हैं breast की, वो एब्डोमन की लिम्फ वेसल से भी कम्युनिकेट करती हैं। मतलब हर जगह कम्युनिकेशन चल रहा है इन लिम्फ, लिम्फ वेसल्स का। दे, देखो कोई भी कैंसर होगा ना, वो ज्यादातर लिम्फ वेसल्स के थ्रू फैलता है, क्योंकि एक ऑर्गन की जो लिम्फ सप्लाई है वो दूसरे ऑर्गन की अगर लिम्फ सप्लाई होगी तो वो एक से दूसरे में फैल जाएगा, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में। यही चीज यहाँ पे हो रही है कि जो breast की जो लिम्फ वेसल्स हैं वो एब्डोमन की लिम्फ वेसल्स से कम्युनिकेट करती हैं। अब एब्डोमन से कम्युनिकेट कर रही हैं तो जो breast का कैंसर है वो एब्डोमन में भी जा सकता है, अलग-अलग ऑर्गन्स में, जैसे ओवरी में चला गया, ऐसे अलग-अलग ऑर्गन्स में जा सकता है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, cancer of the breast में स्प्रेड टू लीवर में भी स्प्रेड कर सकता है, या फिर कैंसर सेल्स पेल्विस में भी जा सकते हैं। वहां पे क्या प्रोड्यूस करेंगे, उसको क्या बोलते हैं, कैंसर को क्या बोलेंगे वहां पे, सेकेंडरीज। तो cancer of breast can spread to liver, मतलब breast से लीवर में भी जा सकता है, उसके अलावा पेल्विस में भी जा सकता है और वहां पे जाके सेकेंडरीज प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सिक्स्थ क्लिनिकल सिनेरियो। तो दोनों breast में भी फैल गया, आपस में फैल सकता है, एक breast से एब्डोमन में भी जा सकता है। अब एक और चीज यहाँ पे पढ़ेंगे कि लिम्फेटिक्स के अलावा कैंसर सेगमेंटल वेन्स के थ्रू भी फैल सकता है। मतलब लिम्फ नोड्स तो फैला ही रहे थे कैंसर को, मेटास्टेसिस लिम्फ नोड्स के थ्रू तो हो ही रहा था, सेगमेंटल वेन्स के थ्रू भी हो सकता है। मतलब वेन्स भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है मेटास्टेसिस में। तो अब क्या होता है, जो वेन्स जो breast को ड्रेन कर रही थी, हमने पढ़ा था ना कि वेन्स जो है वो क्या बना रही थी, एक प्लेक्सस बना रही थी, फिर एक सुपरफिशियल सेट में जा रही थी, कुछ डीप सेट में जा रही थी, अलग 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 जगह ड्रेन कर रही थी। तो वही वेन्स जो है जो breast को ड्रेन करती हैं वो कम्युनिकेट करती हैं vertebral plexus of veins. Vertebral plexus of veins कहाँ प्रेजेंट है, हमारी वर्टिब्री, अलग अलग वर्टिब्री जो है उसमें प्रेजेंट होता है वर्टिब्रल प्लेक्सस ऑफ वेन। और जो वर्टिब्रल प्लेक्सस ऑफ वेन्स है वो breast वाली वेन्स से आपस में कम्युनिकेट करते हैं। तो जो breast की वेन्स से जो है वो कैंसर फैल के जा सकता है वर्टिब्रल प्लेक्सस ऑफ वेन्स में, और वर्टिब्रल प्लेक्सस ऑफ वेन्स में अगर कैंसर फैल गया तो वो पूरी वर्टिब्री में फैल जाएगा। तो वहां से वो कहां तक जा सकता है, वर्टिब्री ऊपर से नीचे तक होती है ना, तो through these connections cancer can spread to vertebrae और ब्रेन में भी जा सकता है।
वर्टिब्री में भी जा सकता है और वहां से ब्रेन में भी जा सकता है। तो सोच के देखो, कैंसर breast का था, मान लो एक breast में कैंसर हुआ तो वो दूसरी breast में भी जा सकता है, वो लीवर में भी जा सकता है, वो पेल्विस में भी जा सकता है, वो वर्टिब्री में भी जा सकता है और वो ब्रेन में भी जा सकता है, कहीं भी फैल सकता है। इतना ये कैंसर जो है मेटास्टे-, मेटास्टेसिस करके फैल सकता है। अब हमारा लास्ट सिनेरियो है, एट्थ सिनेरियो, कि जो कैंसर है मैमरी ग्लैंड का वो मोस्ट कॉमन कैंसर है फीमेल्स में। फीमेल्स में सबसे कॉमन कैंसर यही होता है, breast cancer. कोई भी एज की फीमेल हो उसमें ये कैंसर सबसे ज्यादा होने वाला कैंसर फीमेल्स में यही होता है। It is more frequently seen in, ज्यादा फ्रिक्वेंटली पोस्ट मेनोपोजल वुमेन में देखने को मिलता है, क्योंकि उनमें एस्ट्रोजन हार्मोन जो है वो कम हो जाता है। मेनोपोज के बाद एस्ट्रोजन हार्मोन प्रोड्यूस तो होता नहीं है, तो एस्ट्रोजन हार्मोन तो डिक्रीज कर जाता है, जिस वजह से पोस्ट मेनोपोजल जो फीमेल्स हैं उनमें ज्यादा चांसेस होते हैं कार्सिनोमा ऑफ breast के। तो इसके लिए सेल्फ एग्जामिनेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सेल्फ एग्जामिनेशन की आप कोई भी वीडियो देख सकते हो यूट्यूब पे, सेल्फ एग्जामिनेशन ऑफ breast, और कोई भी आपको फीमेल हो आप उसको ये सब चीजें बता सकते हो, ताकि वो इस चीज से, अगर मान लो कोई सिम्टम भी दिखाई देता है तो वो इस चीज को जल्दी डायग्नोज कर ले और वो क्योर हो जाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.